पर 9 स्टोर्स लेकर आये सागर में पहली बार केबल 5 घंटे में फ्री हॉम डिलेवरी सुविधा वर्णी कॉलोनी नंद सिंग केसर सिंग कंपाउंड कट्रा बाजार सागर दमो जिले में लगातारी एक दिन छोड़ एक दिन कोरोना के मरीजों की संख्या में इजाफ़ा हो रहा है ऐसे में जहां शहर के लोगों में हड़कम्प के हालात हैं वहीं यदिया संख्या इसी तरह से बढ़ती रही तो आने वाले दिनों में यहां के हालात भयानक हो सकते है एक दिन के बाद एक बार फिर दो और पॉजिटिव मरीज यहां मिले हुए हैं जिसकी पुस्टी, मुक्यच किस्सा एबं स्वास्त अधिकारी ने की हैं ये दोनों कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति पहले के एक कोरोना संक्रमित मरीज के रिष्टिदार बताए गए हैं बता दें कि हटा विकास खंट के रसीलपुर निवासी इस मरीज के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद उसके सभी परीजनों के सैंपल जांच के लिए भेजे गए थे सभी को कोविड-19 अस्पताल में भरती कराया गया था जिसके बाद दो लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है इस मामले पर मुकेच गिस्सा इवं स्वास्त अधिकारी डॉक्टर तुलसा ठाकोर ने मामले की पुष्टी करते हुए बताया की अभी हमारे हां दमो में दो की रिपोर्ट आई है नहीं आज दोनों पॉजिटिव हैं और ये हटा व्लोग के हैं कोविड केर सेंटर में ही हैं और ये वो जो पहले पॉजिटिव आई थी महिदा उसी के फेमिली के हैं सब किसले में अपना दसकिस हो गये हैं पर इलाज अपना 11 चल रहा है जिसमें एक जो है वो बस से आई थी बहाँ से सत्ना की थी उसका भी यहीं इलाज चल रहा है वो सम में इलाके 11 दमो से शांतनु भारत सागर टीवी नियोस 923-0067-3366 075-82-407066